तो आज के वचन सुनने के लिए तैयार हैं आप? Praise the Lord, hallelujah. भजन संहिता पंद्रह का एक मैं आपके लिए पढ़ूंगा, उसके बाद हमारी बच्ची पढ़ेगी। Praise the Lord. भजन संहिता पंद्रह उसका पहला वचन, हे यहोवा तेरे तंबू में कौन टिकेगा, कौन तेरे पवित्र पर्वत पर बसने पाएगा। हालेलुया। हम जब कलीसिया में जाते हैं तो एक आशीष लेने के लिए जाते हैं। हालेलुया। आज मैं आपसे पूछना चाहता हूं, कितने लोग ऐसे हैं जो निराशा की जिंदगी जी रहे हैं? कितने लोग ऐसे हैं जो अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं जिंदगी की? कितने लोग ऐसे हैं जो असुरक्षा महसूस करते हैं अपनी जिंदगी में, असुरक्षा, इनसिक्योरिटी। हालेलुया। कितने लोग ऐसे हैं? हाथ उठाइए। हालेलुया। हमें सच बोलना है। Praise the Lord. असुरक्षा, डर, निराशा, अशांति, प्रेज the Lord, ये हमारे जीवन में है। और आज मैं आपको इसी के बारे में बताऊंगा। Hallelujah, praise the Lord. ये क्यों है? क्यों निराशा आपके जीवन में काम कर रही है? क्यों असुरक्षा आपके जीवन में काम कर रही है? क्यों डर आपके जीवन से नहीं जाता? चर्च आते हैं हम डरते हुए, एक मन में भय लेकर आते हैं। परमेश्वर ने हमें आशा दी है यीशु के रूप में, तब भी वो आशा भी हमारा कुछ नहीं कर सकती, क्योंकि <clears throat> हमारा विश्वास उस आशा पर पूरी तरीके से नहीं है। हालेलुया। घर में हम रहते हैं एक अलग डर के साथ, कहीं कंपनी में काम करते हैं एक अलग भय सा होता है हमारे अंदर। ये भय, निराशा, अशांति, असुरक्षा, ये हमें पाप की ओर लेके जाती है। इसलिए परमेश्वर नहीं चाहता है कि हम निराशा में, असुरक्षा में, अशांति में, भय में अपनी जिंदगी को गुजारें। परमेश्वर का भय जरूरी है, लेकिन ये भय, जीवन का भय, भविष्य का भय, सुख का भय, नौकरी का भय, धंधे का भय, पैसे का भय, ये हमारे जीवन में बहुत बहुत हमारे जीवन को नष्ट कर देता है। ये हमारे विश्वास को कमजोर कर देता है। हालेलुया। लेकिन ये क्यों होता है? Praise the Lord. देखिए आज हम वचन पढ़ेंगे याकूब की पत्री चार का एक। याकूब की पत्री चार का एक। मैं आपसे सच कह रहा हूं मेरी बहन, इस वचन को अगर आप समझ लेंगे आपको एक नई आजादी का अनुभव होगा।
आपको नए सुख का, नई शांति का अनुभव होगा, यीशु की शांति का अनुभव होगा। हालेलुया। चाहे आप घर में जाएं, चाहे आप नौकरी में जाएं, चाहे आप स्कूल में जाएं, चाहे कॉलेज में जाएं, चाहे आप धंधे पर बैठें, लेकिन एक शांति, एक सुरक्षा, एक आनंद यीशु का आपके जीवन में बना रहेगा अगर ये वचन अगर आपके जीवन में काम करेगा और इस वचन को आप समझ लेंगे। पढ़िए बेटा, याकूब के पत्री चार का एक।
तुम में लड़ाइयाँ और झगड़े कहाँ से आ गए?
तुम में लड़ाइयां और झगड़े कहां से आ गए? हालेलुया। क्यों आपके बीच में झगड़े होते हैं और क्यों आपके बीच में लड़ाइयां होती हैं? क्योंकि आपके पास निराशा है, आपके पास असुरक्षा है, इनसिक्योरिटी है आपके पास, इसलिए आप झगड़ते हैं, इसलिए आप डरते हैं, क्योंकि आप देना नहीं चाहते, लेना चाहते हैं। आपके पास स्वार्थ है, मेरा मेरा अच्छा हो जाए। क्यों झगड़े हो रहे हैं? क्योंकि आप में स्वार्थ है। अगर देने की भावना आप में होगी तो झगड़े नहीं होंगे। अगर आपकी बहन कहेगी कि ये सूट मुझे चाहिए और आप दे देंगे, झगड़ा ही नहीं है। झगड़ा कब है? जब बहन ने सूट मांगा और मैं नहीं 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 ये मेरा है, मैं नहीं दूंगी। Praise the Lord. तो झगड़ा शुरू हो गया। Praise the Lord. निराशा क्यों है? क्योंकि आप समझते हैं कि मैं इनसिक्योर हूं, कल को मेरे जीवन का क्या होगा मुझे नहीं पता। Praise the Lord. इसलिए निराशा है आपके जीवन में। मेरे बच्चों का कल क्या होगा, मेरी बच्चियों का क्या होगा, मेरे धंधे का क्या होगा, मेरे जीवन का क्या होगा। आप चर्च आते हैं, आपने यीशु को पहन लिया है, आपने बपतिस्मा भी ले लिया है, लेकिन फिर भी निराशा आपको नहीं छोड़ रही है। क्यों? क्योंकि आप आशा को, आशा पर विश्वास नहीं कर रहे हैं। हालेलुया। परमेश्वर आपके जीवन में काम करना चाहता है। इसलिए याकूब की पत्री में क्या कहता है वो याकूब कि तुम में लड़ाइयां झगड़े कहां से आ गए? जब हम मसीह हैं, जब हम विश्वासी हैं, जब हमने नया जीवन पा लिया है, जब हम पवित्र आत्मा से भरे हुए हैं, तो लड़ाई झगड़े क्यों? हालेलुया। आपको पता है जो आत्मा परमेश्वर ने आपको दी है वो पवित्र आत्मा है। वो किसकी आत्मा है? मुझसे बात करिए, किसकी आत्मा आपके अंदर है? परमेश्वर की आत्मा है। और परमेश्वर की आत्मा जब आप झगड़े करते हैं जब आप निंदा करते हैं, जब आप किसी का दिल दुखाते हैं, तो वो सुकून से नहीं बैठती है, वो अंदर ही है। इसी का पांचवा पढ़िए, पांचवा, इसी का पांचवा।
क्या तुम यह समझते हो कि पवित्र शास्त्र व्यर्थ कहता है, जिस आत्मा को उसने हमारे भीतर बसाया है, क्या वह ऐसी लालसा करता है जिसका प्रतिफल डाह हो?
हाँ हाँ, Praise the Lord. क्या वो चाहता है कि आप ईर्ष्या करें? नहीं। वो आत्मा जो परमेश्वर ने हमारे अंदर डाला है, जब आप ईर्ष्या करते हैं, जब आप निंदा करते हैं, तो वो आत्मा आपके अंदर बेचैन होता है कि ये मैं किसके अंदर हूं। आप ईर्ष्या से, आप स्वार्थ से वाकिफ हैं, क्योंकि पुराने जिंदगी में आप यही करते थे। पुरानी सृष्टि में जब आप थे, पुराने मनुष्यत्व में जब आप थे, तो आप यही करते थे। Praise the Lord. लेकिन जब हम आज की सृष्टि में हैं, जब हम नई सृष्टि में हैं, तो ये काम हमारा नहीं है। अब हम नए हैं, अब हम मसीह हैं, हमें मसीह की चाल चलनी है। Hello, praise the Lord, hallelujah.
Hallelujah.
देखिए, परमेश्वर का आत्मा चाहता है कि हम परमेश्वर के कामों को करें। हेलो, सब लोग समझ रहे हैं? परमेश्वर का आत्मा क्या चाहता है? वो चाहता है हम प्रार्थना करें, वो चाहता है हम वचनों को पढ़ें, वो चाहता है हम वचनों को समझें, वो चाहता है कि हम जो परमेश्वर चाहता है हम वो करें। Praise the Lord. तो वो आपको परमेश्वर की ओर लेके जाना चाहता है, लेकिन आप उस आत्मा को अपने जीवन में लेके जाना चाहते हैं। आप टीवी देखते हैं, उसको पसंद नहीं है, वो जलन कर रहा है आत्मा आपके अंदर जो है। आप टीवी देख रहे हैं, आप फेसबुक देख रहे हैं, आप व्हाट्सएप कर रहे हैं, उसको पसंद नहीं है, क्या कर रहा है? हालेलुया। यस, उसका आत्मा ईर्ष्या कर रहा है, इसको परमेश्वर ने चुना है, ये क्या कर रहा है? क्योंकि आपके लिए टीवी देखना या वो प्रोग्राम देखना या फेसबुक देखना आपके लिए मनोरंजन का साधन है, लेकिन जो आत्मा आपके अंदर परमेश्वर का है वो जान रहा है कि अरे मेरी बच्ची, यही पाप तुझे परमेश्वर से दूर कर सकता है, तू क्या देख रही है, इसलिए वो जलन कर रहा है। Hello, praise the Lord.
जब उसका आत्मा हमारे अंदर आता है, हम अपने नहीं हैं। पहला कुरिन्थियों छह का उन्नीस कि हम अपने नहीं हैं। पवित्र आत्मा हम में है, उसका आत्मा हम में है, लेकिन हम अपने नहीं हैं। हमें उसके अनुसार चलना है। Praise the Lord, hallelujah. इसलिए हम निराशा निराश होते हैं, इसलिए हम झगड़े करते हैं, क्योंकि हम मांगते क्या मांगते हैं हमें पता नहीं है। इसी का दूसरा पढ़ो, हेलो ये नहीं पढ़ो, इसका दूसरा अपना याकूब की पत्री चार का दूसरा पढ़ो, याकूब की पत्री चार का दो।
तुम लालसा रखते हो और तुम्हें मिलता नहीं, इसलिए तुम हत्या करते हो।
इसलिए तुम हत्या करते हो। Praise the Lord. अब आप सोचेंगे मैंने क्या हत्या की, मैं तो हत्या समझ करते ही नहीं कोई, क्योंकि तुम लालसा करते हो, जब तुम्हारी लालसा पूरी नहीं होती, जब तुम्हारी इच्छा पूरी नहीं होती है, तो तुम हत्या करते हो। देखिए Bible अलग है, यीशु का वचन अलग है, संसार से अलग है। आपके लिए हत्या किसी का खून करना है, लेकिन Bible में हत्या किसे कहते हैं? मत्ती पांच का इक्कीस से तेईस के बीच में पढ़िए बेटे, मत्ती पांच इक्कीस से तेईस के बीच में वो कहता है तुम लालसा करते हो लेकिन हत्या करते हो। Praise the Lord. पढ़िए बेटा।
तुम सुन चुके हो कि पूर्वकाल के लोगों से कहा गया था कि हत्या न करना, और जो कोई हत्या करेगा वह कचहरी में दंड के योग्य होगा।
हाँ हाँ, Praise the Lord. तुम सुन चुके हो कि पुराने जमाने में जो व्यवस्था थी उस व्यवस्था के अनुसार हत्या करना कचहरी में डालने के योग्य था, लेकिन अब यीशु मसीह क्या कहते हैं? मैं
परंतु मैं तुमसे यह कहता हूँ कि जो कोई अपने भाई पर क्रोध करेगा वह कचहरी के दंड में दंड के योग्य होगा।
हाँ जो कोई अपने भाई पर क्रोध भी करेगा वो हत्यारा है। Hello, praise the Lord. अगर आप अपने भाई पर, अपनी बहन पर, अपनी सहेली पर, अपने पड़ोसी पर क्रोध करते हैं तो आप हत्या करते हैं। किस चीज की हत्या करते हैं? हालेलुया। सामने वाले की शांति की हत्या करते हैं, उसके सुख की हत्या करते हैं। वो भाई बहन सुखी है और आपने क्रोध किया, गलत बात बोली, चुभने वाली बात बोली और उसको अशांत कर दिया। Praise the Lord, hallelujah. Bible क्या कहती है? परमेश्वर प्रेम है, जो प्रेम में बना रहता है परमेश्वर उसमें बना रहता है। Praise the Lord. यानी कि आपके क्रोध ने सामने वाले के अंदर से प्रेम निकाल दिया।
हेलो, शांति निकाल दी। तो क्या किया आपने? हत्या की। यीशु मसीह के वचन के अनुसार आपने क्या किया बेटा? हत्या की। Bible कहती है हमें किसी के लिए आशीष का कारण बनना है। अगर आपकी वजह से कोई दुखी होता है तो यह हत्या है। Praise the Lord. Are you getting me? आपकी वजह से अगर कोई दुखी भी होता है तो ये परमेश्वर को नहीं भाता है, ये उसकी आत्मा को नहीं भाता है। साढ़े तीन साल तक यीशु की सेविकाई, कभी आपने पढ़ा है कि यीशु ने किसी को दुखी किया हो? कोई दूर दूर से लोग आते थे प्रार्थना के लिए, चंगाई के लिए, उसने कभी ना नहीं की। वो हमेशा तैयार रहता था। आमीन। कभी किसी को दुख देने की उसने कोशिश नहीं की। उसके चेलों ने दुख दिया। वो बरतिमाई अंधा, वो जब बैठा हुआ मांग रहा था, भीख मांग रहा था, और जैसे ही उसने पता लगा कि साहब यीशु मसीह जा रहे हैं, चेलों ने कहा रुक जा, चुप चुप रहो, चुप रहो, चुप हो जाओ, चुप हो जाओ। जैसे यीशु ने सुना, नहीं नहीं लेकर आओ। Praise the Lord. वही चेले, उसको पता था वो अंधा है। वो चेले जानते थे कि यीशु मसीह उसको छुएंगे और आशीष पाएंगे, वो आशीष पाएगा और देखने लगेगा, लेकिन फिर भी उसे चुप करा रहे थे। यीशु ने कभी किसी को भी दुख नहीं दिया, किसी को भी गलत बात नहीं की। Praise the Lord. क्योंकि दुख देना, किसी को कष्ट देना किसी हत्या से कम नहीं है। तो क्या बोलता है याकूब की पत्री चार का दो कि तुम लालसा करते हो और जब तुम्हारी लालसा पूरी नहीं होती तो तुम हत्या करते हो। इसलिए निराशा तुम्हारे जीवन में बनी रहती है। आप निराश रहते हैं, असंतुष्ट रहते हैं, अशांत रहते हैं, असुरक्षित रहते हैं, क्योंकि आप परमेश्वर के वचन को नहीं समझते हैं, क्योंकि आप परमेश्वर के दिल को नहीं समझ रहे हैं, उसके मन को नहीं समझ रहे हैं, क्योंकि आप परमेश्वर के अनुसार नहीं चल रहे हैं। Praise the Lord. क्योंकि आप महसूस ही नहीं कर रहे हैं कि मुझे नया जीवन मिल गया है, मैं नया हूं। कभी आपने महसूस किया सुबह उठकर उसको धन्यवाद किया, धन्यवाद परमेश्वर तूने मुझे नया बनाया? कभी कहा है आपने?
हमें कहना है धन्यवाद, तूने मुझे चुना, मुझे नई सृष्टि में बनाया, मेरी आत्मा को जिंदा किया, मेरे मन को नया किया। हमको कहना है, हमको अंगीकार करना है। आप जितना अंगीकार करेंगे उस सामर्थ्य की शक्ति आपके जीवन में काम करेगी। Praise the Lord, hallelujah. आज आप काम करते हैं, बिजनेस में कहीं से लाते हैं, ऑर्डर लाते हैं, तो आपके दिमाग में वो काम करता रहता है, नहीं नहीं ये मुझे मंडे तक देना है, ये सोमवार तक देना है या मंगलवार तक देना है, नहीं नहीं ये देना है देना है, तभी आप काम कर पाते हैं कि नहीं कर पाते? आज आप कॉलेज में पढ़ते हो और कॉलेज में उन्होंने कहा कि नेक्स्ट वीक वेडनेसडे को तुम्हारा एग्जाम है। Praise the Lord. तो क्या है, आप जैसे पास जैसे आपका टीचर ने बोला कि बुधवार को आपका एग्जाम है, आपके दिमाग में उसका बोझ आ गया, नहीं नहीं वेडनेसडे को मम्मी मुझे काम नहीं करना। अब आप दिमाग में अपने आप को सेट करते हैं कि नहीं मुझे पढ़ना है, अभी दो घंटे ज़्यादा पढ़ना है, वेडनेसडे को एग्जाम है, मेरी तैयारी नहीं है, मुझे कुछ नहीं आता। You know, आप अपने आप को तैयार करते हैं। इसी तरीके से सुबह उठकर आपको अंगीकार करना है कि मैं नया हूं, मैं नई सृष्टि में हूं, पुरानी बातें बीत गई हैं, सारी नई बातें मेरे लिए हैं। पुरानी बातें हैं ही नहीं आपके लिए, नई बातें आनंद, शांति, प्रेम, संयम, सहनशीलता, विश्वस्तता, धीरज, ये क्या बातें हैं? ये हमारे लिए हैं। Praise the Lord. और इन सारे फलों को, इन सारी बातों को हमने बहुत ही उत्साह के संग अंगीकार करना है। Praise the Lord. जब हम उत्साह के संग उसका अंगीकार करेंगे तो ये फल हमारे जीवन में काम करेंगे। Praise the Lord. ये नहीं कि हम यीशु मसीह में आ गए हैं, नया जीवन मिल गया है, अभी परमेश्वर ने कहा झूठ नहीं बोलना, अभी यार दस हजार रुपए का फायदा हो रहा है और पास्टर ने कहा झूठ नहीं बोलना, नहीं। Praise the Lord. हम जब नई सृष्टि में आ गए मेरे भैया, तो हम नए हो गए। हालेलुया, हम नए हो गए।
और जब हम नए हो गए हैं तो पुरानी बातें हमें याद भी नहीं आनी चाहिए। आनी चाहिए ना? नहीं ना। अगर हम पुरानी बातें याद कर रहे हैं तो हमारा नयापन कमजोर है। हालेलुया। इसीलिए वो कह रहा है भजन संहिता पंद्रह का एक कि यहोवा, उसको चिंता है दाऊद को कि तेरे भवन में कौन टिकेगा, कौन रहेगा। पढ़ना बेटा पंद्रह का एक।
हे परमेश्वर, तेरे तंबू में कौन रहेगा?
हाँ हाँ,
तेरे पवित्र पर्वत पर कौन बसने पाएगा?
कौन बसने पाएगा, कौन बसने पाएगा, कौन रहेगा तेरे तंबू में, तेरे घर में, तेरे पवित्र स्थान में? Praise the Lord. कौन रहेगा? इसका दूसरा वचन क्या कहता है?
वहां जो खराई से चलता
वो जो खराई से चलता है।
और धर्म के काम करता है।
आमीन।
आमीन।
कौन रहने पाएगा तेरे तंबू में? कौन रहने पाएगा तेरे घर में? जो खराई से चलता है। खरा मनुष्य कैसा होता है? खरा मनुष्य कैसा होता है पता आपको? खरा मनुष्य न दुख और तकलीफ में कभी भी डगमगाता नहीं है। कितना भी पहाड़ ना टूट पड़े उसके ऊपर, वो विचलित नहीं होता, वो खरा इंसान है। थोड़ी सी निराशा आपको जीवन को तोड़ देती है, खरा मनुष्य चलता रहेगा। जो खरा मनुष्य है वो जानता है सत्य को और वो सत्य पे चलना जानता है। इसलिए उसको, उसके सामने मुश्किलों की कोई कीमत नहीं है, दुखों की कोई कीमत नहीं है, मुसीबतों की कोई कीमत नहीं है, कोई कीमत नहीं है, क्योंकि वो जानता है मैं कौन हूं। Praise the Lord. Problem यह है कि हम जानते नहीं, हम कलीसिया में बैठे हुए हैं, हम कौन हैं? परमेश्वर का वचन कहता है कि आओ मैं इन्हें, हम इन्हें अपनी समानता अपने स्वरूप में रचें। आप जानते नहीं कि परमेश्वर ने आपको अपनी समानता अपना स्वरूप दिया है। आप उस कीमत को नहीं जानते कि परमेश्वर की समानता में मैं हूं, मैं परमेश्वर के स्वरूप में हूं। आपको जब तक आप महसूस नहीं करेंगे आपको उसकी ताकत का पता नहीं चलेगा।
Praise the Lord. आपके जीवन में निराशा क्यों है? क्योंकि आपको पता ही नहीं है कि आप परमेश्वर की समानता में हैं। जिस दिन आपको पता लग गया कि आप परमेश्वर की समानता उसके स्वरूप में है, निराशा यूं चली जाएगी। क्या बिजनेस नहीं चल रहा है? अच्छा कोई बात नहीं, चलेगा चलेगा। नहीं चलेगा तो क्या, मेरा पिता है, मेरा प्रभु है, वो एक रास्ता बंद करेगा, दस खोलेगा, पिता है वो मेरा। आपका विश्वास, आपका अविश्वास परमेश्वर के वादों को आप तक पहुंचने नहीं देता है। Praise the Lord. उसने सब सारे प्रोमिसेस उसने कर दिए, क्योंकि आप उसकी कीमत को नहीं समझ रहे हैं। चर्च आने की कीमत को नहीं समझ रहे हैं कि चर्च में क्या है, कलीसिया क्या है। हम कलीसिया की कीमत को नहीं समझ रहे हैं। हम कलीसिया से अपने धंधे को, अपनी नौकरी को, अपने जीवन को तोलते हैं। मेरे भाई माफ करिएगा, आप कलीसिया से किसी का मुकाबला नहीं कर सकते। कलीसिया आना आपके लिए एक सौभाग्य की बात है, क्योंकि कलीसिया में आप किससे भेंट करने वाले हैं? परमेश्वर से, यीशु से। इसलिए वो तड़प आपके अंदर होनी चाहिए। आप क्यों निराशा में हैं? क्योंकि आप तैयार नहीं करते। आप क्यों असुरक्षा में हैं? क्योंकि तैयार नहीं करते। अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन से निराशा दूर हो जाए, असुरक्षा दूर हो जाए, मैं आपको चैलेंज करता हूं, प्रार्थना में अपना जीवन बिताइए। सुबह आइए साढ़े आठ बजे मेरे पास, यहां पर साढ़े आठ से साढ़े नौ हम प्रार्थना करते हैं। जितना प्रार्थना करेंगे उतना ही परमेश्वर आपके करीब आएगा और बंधन आपसे टूटेंगे, अपने आप निराशा निकलेगी। Praise the Lord. क्योंकि आपका शरीर आपके लिए प्यारा है, नींद प्यारी है, आप परमेश्वर के कलीसिया को अहमियत नहीं देते हैं। Praise the Lord. यही बात आपका बॉस करे कि साहब हजार रुपए का काम है, दो हजार का काम है, चलो भाई जल्दी जाना। अरे साहब सात बजे नहीं, पौने सात बजे पहुंच जाएंगे आप। पौने सात बजे सर दो हजार रुपये मिलने वाला है, और कहीं दस हजार उसने बोल दिया तो रात से वहीं रहेंगे।
Praise the Lord. क्यों? क्योंकि आप कीमत को नहीं जानते हैं। जिस दिन आप जान जाएंगे मेरी बहन कि जितना भी आप काम कर रहे हैं, जितने भी आप पैसे की कीमत को समझते हैं, जितने भी आप धंधे की बात करते हैं, ये सारी चीजें परमेश्वर के सामने कुछ नहीं है, इनका मोल कोई नहीं है। आप नहीं समझते हैं। आप मेरे परिवार के हैं, इसलिए मैं आपको हर बार समझाने की कोशिश करता हूं, लेकिन मैं फिर वही देखता हूं। साढ़े नौ बजे का कलीसिया है, दस बजे हम लोग शुरू करते हैं, ग्यारह, साढ़े ग्यारह, पौने बारह तक लोग आ रहे हैं। क्या सोच के आ रहे हैं? Praise the Lord. फिर आपके जीवन में काम नहीं हो रहा है, फिर आप कह रहे हैं हम निराश हैं। हालेलुया। क्यों? हमें परमेश्वर को पहला स्थान देना है। Praise the Lord. परमेश्वर हमारे लिए इंतजार करे चलेगा, हमें आकर परमेश्वर का इंतजार करना है। Praise the Lord. मैं आपको सच कह रहा हूं, अपने जीवन में परमेश्वर के लिए त्याग करना सीखिए। निराशा आपके जीवन में क्यों है? क्योंकि आप आशा को नहीं पकड़े हुए। असुरक्षा आपके जीवन में क्यों है? क्योंकि वो सुरक्षा जो परमेश्वर ने यीशु मसीह के द्वारा आपको दी है, आप उसकी कीमत को नहीं जानते, नहीं जानते आप। इसलिए वो कहता है कि यहोवा के मंदिर में कौन टिकने पाएगा, उसके पर्वत पर कौन बसेगा? वो जो खरा होगा, कोई और नहीं टिक सकता है। आपका खरापन आपको लेके जाएगा। भजन संहिता एक सौ उन्नीस का एक दो तीन, भजन संहिता एक सौ उन्नीस का वन वन नाइन एक दो तीन, पहला पढ़िए। जैसे मैंने आपको बताया है कि परमेश्वर का ज्ञान बिल्कुल अलग है, संसार और परमेश्वर का ज्ञान बिल्कुल अलग है। Praise the Lord. Hello, पढ़िए बेटा।
क्या ही धन्य है वे जो चाल के खरे हैं
क्या ही धन्य है वे जो चाल के खड़े हैं।
और यहोवा की व्यवस्था पर चलते हैं।
Praise the Lord. परमेश्वर के लिए धन्य कौन है? जो चाल का खरा है।
जो सूट वूट पहनता है, पैसे वाला है, गाड़ी पे आता है, वो परमेश्वर के लिए धन्य नहीं है। धन्य कौन है? जो चाल का खरा है, जो हर परीक्षा में कहता है धन्यवाद, जो हर परीक्षा में आनंद उठाता है, क्योंकि उसे पता है कि जितनी परीक्षाएं आ रही हैं वो मेरे धीरज को और दृढ़ करेंगी, मेरे विश्वास को और दृढ़ करेंगी। Praise the Lord. याकूब की पत्री एक का दो ये कहता है कि जब भी परीक्षाएं आए तो इसे आनंद की बात समझो। वो है खरा मनुष्य जो परीक्षाओं में आनंद लेता है, संकट आए तो खुश होता है। Praise the Lord. भजन संहिता इक्यानवे का पंद्रह क्या कहता है कि संकट में मैं तेरे साथ रहूंगा। हेलो, ध्यान दीजिए, क्या बोलता है परमेश्वर? क्या कहता है कि संकट में मैं तेरे साथ रहूंगा। कितने लोग चाहते हैं कि परमेश्वर आपके साथ रहे? हालेलुया। इसका मतलब अगर मैं दूसरी भाषा में बोलूं तो आप सब लोग संकट चाहते हैं। Praise the Lord. कि हमारे जीवन में संकट हो, क्योंकि उसका वादा है कि संकट में मैं तेरे साथ रहूंगा। इसलिए धन्यवाद दीजिए जब संकट आए। धन्यवाद परमेश्वर कि मेरे जीवन में संकट आया कि तू अब मेरे साथ रहेगा। आमीन। परमेश्वर चाहता है आप उसके नियम को जानें, आप उसके साथ चलें, उसके वचन को समझें, उसके मन को समझें। जैसे आपने परमेश्वर को पाया, जैसे आपने यीशु मसीह को पाया, आप उत्तराधिकारी हो गए। किस चीज के उत्तराधिकारी हो गए? उसके धन के, उसके खजाने के, उसकी शक्ति के, उसके सामर्थ्य के। Praise the Lord. Hello, praise the Lord. यानी कि आप उत्तराधिकारी किसके हैं? परमेश्वर के सामर्थ्य के। हेलो, ध्यान दीजिए, आप किसके उत्तराधिकारी हैं?
परमेश्वर के सामर्थ्य।
परमेश्वर के सामर्थ्य के। हालेलुया। आज आपका बच्चा, आप आपका बच्चा किसका उत्तराधिकारी होगा? आपके वसीयत का। जितनी आपके पास जायदाद है, आपके पास चार फ्लैट है, चार फ्लैट आपके बच्चे के। Praise the Lord, hallelujah. और मैं अपने पिता का, अपने परमेश्वर का उत्तराधिकारी हूं। Praise the Lord. लेकिन परमेश्वर के पास क्या है? आप किस चीज के उत्तराधिकारी हैं? आप उस सामर्थ्य के अधिकारी हैं, आप उस शक्ति के अधिकारी हैं, आप उस अधिकार के अधिकारी हैं।
Praise the Lord, hallelujah. चेलों के ऊपर संकट आया, तूफान आया, हवाएं आई, लहरें आई, नाव डोलने लगी, डर गए क्योंकि वो नहीं जानते थे उस उत्तराधिकार की शक्ति को। यीशु उठा, लहरों को, लहरें शांत हो जाओ, हवाओं चुप हो जाओ, लहरें चुप हो जाओ, चुप हो गए। Praise the Lord. हमारा उत्तराधिकार क्या है? ये शक्ति। Praise the Lord. हमारे पास खजाना क्या है? हमारे पास खजाना क्या है? क्योंकि हम हवाओं से बोलेंगे तो हवाएं रास्ता छोड़ देंगी। ये हमारा खजाना है। हालेलुया। मेरा खजाना क्या है? मेरी दौलत क्या है? यहोशू ने प्रूव किया उसकी दौलत क्या है। उसने कहा है सूरज उठ, रुक, रुका रहे जब तक पूरी मेरी सेना, जब तक मेरे पूरे बच्चे चले ना जाए यहां से। यह था उसका धन। हेलो, ये था उसका धन। जिस दिन आप जान लेंगे कि आपका धन क्या है, जिस दिन आप जान लेंगे कि आपकी कीमत क्या है, जिस दिन आप जान लेंगे कि आपका उत्तराधिकार का शक्ति क्या है, उस दिन आप निराश नहीं होंगे मेरी बहन। किस बात के निराश हो जाएंगे? किस बात का? हमें कोई चीज निराश नहीं कर सकती है, क्योंकि यीशु मसीह हर निराशा को, हर दर्द को, हर संकट को अपनी मौत के द्वारा खत्म कर चुका है। हमारे लिए सिर्फ जीवन है, आनंद का जीवन है, अनंत काल का जीवन है, सुख का जीवन है हमारे लिए, और हमें भोगना है वो, हमें उसी जीवन के अनुसार चलना है। Praise the Lord, hallelujah. अय्यूब की पत्री निकाली, अय्यूब जोब एक पहला पढ़िए उसका,
अय्यूब एक का एक, अय्यूब पहले का पहला।
अय्यूब का पहला, पहले का पहला।
ऊज देश में अय्यूब नामक एक पुरुष था, वह खरा और सीधा था।
वो क्या था?
खरा
बोली क्या था वो?
खरा
बोली अय्यूब खरा था।
अय्यूब खरा था।
उसका इंट्रोडक्शन ही ऐसे होता है कि वो खरा मनुष्य था। Praise the Lord. अभी क्या हुआ बीसवां इक्कीसवां देखिए, यहां बहुत शैतान ने काम किया, वो अलग स्टोरी आप सब लोग जानते हैं किस तरह की, उसका उसका सब कुछ छीन लिया गया, उसके बच्चे छीन लिए गए, उसका कारोबार छीन लिया गया, उसके ऊंट छीन लिए गए, उसकी भेड़ बकरियां, सारी दौलत उससे छीन ली गई अय्यूब से इतने एक घंटे के अंदर।
लेकिन बीसवां क्या कहता है? पढ़िए बीस इक्कीस बाईस।
तब अय्यूब उठा और बागा फाड़ सिर मुंडा कर भूमि पर गिरा और दंडवत करके कहा, मैं अपनी माँ के पेट से नंगा निकला और वहीं नंगा लौट जाऊंगा।
हाँ,
यहोवा ने दिया और यहोवा ही ने ले लिया,
प्रेज़ the Lord,
यहोवा का नाम धन्य है।
हालेलुया।
हालेलुया।
खरा मनुष्य किसी भी मुसीबत में डगमगाता नहीं है। हम चर्च आते हैं, जरा सी मुसीबत आती है, पास्टर क्या करें, पास्टर उसने मना कर दिया है, अभी अब क्या होगा, पैसा नहीं दे रहा है वो, काम नहीं हो रहा है, मजदूर चला गया, ये चला गया, वो चला गया, अरे काम कर रहा हूं वहां पर एक और आ गया बंदा, मेरी नौकरी खतरे में, पास्टर क्या करूं। अरे आपके पास क्या अधिकार है? आपके पास अधिकार है प्रार्थना का। आपके पास अधिकार है कि आप जो भी संकट आपके जीवन में आया है उसको आज्ञा दें कि वो हट जाए। लेकिन उसके लिए आपको खरा बनना पड़ेगा। वो खरा मनुष्य था अय्यूब, उसने कहा मैं मां के कोख में से नंगा निकला था, नंगा ही जाऊंगा। परमेश्वर ने दिया, परमेश्वर ने लिया, और परमेश्वर का नाम धन्य हो। उसने कोसा नहीं, कह रहे अगर साल साल भर हो गया है चर्च आते आते, पास्टर से प्रार्थना कराते कराते साल हो गया, दो साल हो गया है, कुछ हो ही नहीं रहा है, पास्टर गलत है, पास्टर के अंदर सामर्थ्य नहीं है। अरे भैया कुछ अपने आप को भी जांच लो, आईने में अपने आप को भी देखो कि आप में क्या नहीं है। आप वो चाल चल रहे हैं, आशीष पाने के योग्य चाल चल रहे हैं आप। आपके मन में धोखा है, आपके मन में झूठ है, और फिर आप सोचते हैं कि आपकी प्रार्थनाएं पूरी हो जाएं, कतई नहीं होंगी। हालेलुया। बाईसवां,
इन सब बातों में भी अय्यूब ने न तो पाप किया और न परमेश्वर पर मूर्खता से दोष लगाया।
Praise the Lord. जब आप खरे मनुष्य होंगे, जब आप प्रभु को जानते होंगे, तो आप जानते हैं आप शरीर में आपकी उम्र बढ़ रही है, तो जाहिर सी बात है जो अंदर की आतड़ियां हैं वो भी खराब हुई होंगी, जो नसें हैं वो भी कमजोर हुई होंगी। Praise the Lord, hallelujah. आज मेरा बेटा बीस साल है, जो नसें उसकी शक्ति में मेरी में नहीं है। आज मैं पचपन साल का हो चुका हूं तकरीबन, नहीं है।
तो इसका मतलब मैं परमेश्वर पर दोष लगाऊं? हालेलुया।
Hallelujah,
मेरे पेट में दर्द होता है, प्रार्थना करेंगे निकल जाएगा। कोई बीमारी है, प्रार्थना करेंगे निकलेगा। शरीर है, क्या आप उसके अनुसार जी रहे हैं? हालेलुया।
hallelujah,
तो जो परमेश्वर ने, खरा इंसान कौन होता है? जो परमेश्वर को जानता है। खरा इंसान कौन होता है? जिसने परमेश्वर को अपना आधार बना लिया है, वो है खरा मनुष्य। हालेलुया।
hallelujah.
भजन संहिता एक सौ उन्नीस का चौदह और चौबीस निकालिए। Praise the Lord.
One ninety nine.
एक सौ उन्नीस का चौदह और चौबीस, fourteen and twenty four.
मैं तेरी चितौनियों के मार्ग से मानो सब प्रकार के धन से हर्षित हुआ हूँ।
Praise the Lord. भजनकार क्या कहता है? तेरी चेतावनियां मुझे ऐसी लगती हैं कि मेरे पास बहुत बड़ा खजाना है। तेरी चेतावनियों के मार्ग से मानो सब प्रकार से धन से हर्षित हुआ हूं। तेरी चेतावनियां हर धन से बड़ी हैं।
यस,
तेरी तेरे चेतावनियां, हालेलुया।
हालेलुया।
जो परमेश्वर कहता है उसकी चेतावनियां हमें बहुत ध्यान से सुननी चाहिए। इसी का चौबीस पढ़ो बेटा, चौबीसवां।
तेरी चितौनियाँ मेरा सुख मूल और मेरे मंत्री है।
Praise the Lord. क्या है? दोबारा पढ़ो।
तेरी चितौनियाँ मेरा सुख मूल और मेरे मंत्री है।
Praise the Lord. यानी कि Bible क्या कह रही है कि तेरी चेतावनियां मेरी सलाहकार हैं, मेरे काउंसलर हैं। Praise the Lord. मेरी पवित्रता, अपनी पवित्रता को अगर आप गंवाएंगे तो आप अंधकार में आ जाएंगे। ये उसकी चेतावनी है। अगर आप उसकी पवित्रता को गंवाएंगे तो आप अंधकार में रहेंगे। तो वचन क्या कहता है, भजनकार क्या कहता है कि तेरी चेतावनियां मेरे लिए सलाहकार है, मुझे सलाह देती है। यस, मुझे कोई ऐसा काम नहीं करना जो मैं अंधकार में जाऊं, मुझे कोई ऐसा काम नहीं करना जो परमेश्वर से दूर हो जाऊं। उसकी चेतावनियां आपके लिए काउंसलिंग का काम करती हैं। Hallelujah, praise the Lord.
Hallelujah.
इसलिए वो भजनकार कहता है, प्रार्थना करता, छत्तीसवां पढ़िए, एक सौ उन्नीस का छत्तीसवां, थर्टी सिक्स।
मेरे कान को लोभ की ओर नहीं और अपनी चितौनी ही की ओर फेर दे।
आमीन। वो प्रार्थना कर रहा है भजनकार कि मेरे कानों को लोभ की बातों के लिए नहीं,
चेतावनी।
मेरे मन में लोभ की बातें ना आए, मेरे मन में तेरी चेतावनियां आए।
आमीन।
Praise the Lord. क्योंकि वो जानता है अगर परमेश्वर की चेतावनियों को मैं ध्यान से सुनूंगा और ध्यान से समझकर उस पर चलूंगा, शैतान मेरे जीवन में काम नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। उसकी चेतावनियां आपकी सहायक हैं, आपकी सलाहकार हैं, आपको मार्गदर्शक देती हैं, आपको सहायता करती हैं, आपकी सुरक्षा है उसकी चेतावनियां। क्योंकि वो आपको भी जानता है और आपके भविष्य को भी जानता है। वो आपको भी जानता है, संसार को जानता है और संसार को चलाने वाले शैतान को भी जानता है। वो आप नहीं जानते हैं, आप नहीं जानते हैं। Praise the Lord, hallelujah. इसलिए अय्यूब क्या कहता है? अय्यूब का तेईस दस ग्यारह बारह। अय्यूब क्या था? खरा मनुष्य था, उसका सब कुछ चला गया, यहोवा ने दिया, यहोवा ने लिया। लेकिन अभी क्या कहता है यहोवा के बारे में वो? तेईस का दस ग्यारह बारह।
परंतु वह जानता है कि मैं कैसी चाल चला हूँ।
आमीन। अय्यूब कहता है अपने दोस्तों से, दोस्तों तुम मुझ पर दोष लगा रहे हो, लेकिन वो जो सृष्टि करता है, जो सर्वशक्तिमान है, जो एलोही है, वो जानता है कि मैं कैसी चाल चला हूं।
मुझे जानता है।
Praise the Lord, hallelujah. वो खरा इंसान है। खरे मनुष्य को मुसीबतों में भी अपने कामों पर घमंड होता है। वो घमंड कर रहा है यहां पर कि मेरा परमेश्वर जानता है, वो जानता है कि मैं कौन हूं। यह है खरा इंसान, यह है जो तंबू में रहने के लिए योग्य है, मंदिर में बसने के योग्य है। Praise the Lord. मैं जानता हूं इसका अगला।
और जब वह मुझे ता लेगा तब मैं सोने के समान निकलूंगा।
Praise the Lord. हो सकता है मेरी मुसीबतें कुछ भी हो, हो सकता है आज मेरी मुसीबतों की वजह से मेरा धंधा चौपट हो गया, मेरी नौकरी चली गई, मेरे बच्चे मुझसे छोड़ के चले गए, मेरे कलीसिया वालों ने मुझे छोड़ दिया। हो सकता है मेरी मुसीबतों की वजह से, लेकिन वो जब मुझे ताड़ेगा, जब वो मुझे देखेगा, जब वो मुझे उठाएगा, जब वो न्याय की दृष्टि मेरे ऊपर डालेगा, तब वो समझेगा और जानेगा कि मैं सोने की तरह हूं।
Yes, amen.
हालेलुया। मैं सोने की तरह हूं, मैंने कोई डबल चाल नहीं करी है, मैंने कोई घपला नहीं किया है, मैं खरा इंसान हूं, मैंने दो पैसे के लिए किसी की चमचागिरी नहीं की है, परमेश्वर के नाम का मैंने ऐसी उपयोग नहीं किया है, झूठ नहीं बोला है, हत्या नहीं की है, व्यभिचार नहीं किया है, मैं खरा इंसान हूं। इसका पढ़ी लास्ट बारहवां।
उसकी आज्ञा का पालन करने से मैं न हटा,
आमीन। वो जानता है कि उसकी आज्ञाओं का पालन करने से मैंने कभी भी मैं दूर नहीं हटा है। आगे,
और मैंने उसके वचन अपनी इच्छा से कहीं अधिक काम की जानकर सुरक्षित रखे।
Praise the Lord. मैंने उसके वचन अपनी इच्छा से कहीं अधिक काम में जानकर सुरक्षित रखे।
Yes.
उसकी आज्ञाओं को, उसके वचनों को मैंने अपनी इच्छा से पहला स्थान दिया है। उसके वचनों को मैं पहले हमेशा, यानी कि उसने अपने बच्चों से पहले, अपने धंधे से पहले, अपने काम से पहले, अपनी बीवी से पहले, अपने शरीर से पहले परमेश्वर के वचन को मान दिया है। इसलिए वो कह रहा है, इसलिए वो खरा है। Praise the Lord. हमारे जीवन में निराशाएं क्यों आती हैं? सभोपदेशक ग्यारह चार पांच छह। हम निराशाएं, हम जानते हैं परमेश्वर को, हम यीशु को जानते हैं, हम उसके वचनों को समझते हैं, लेकिन अपने जीवन में नहीं उतारते। सभोपदेशक,
जो वायु को ताकता रहेगा वह बीज बोने न पाएगा, और जो बादलों को देखता रहेगा वह लवने न पाएगा।
आमीन, हालेलुया। आप परमेश्वर के वचन को अपने जीवन में कार्य करने के लिए आप उसमें चलते ही नहीं है। Praise the Lord. देखिए, विश्वास और कर्म, विश्वास कर्म के बिना अधूरा है। याकूब की पत्री कहती है, अगर आप मसीह हैं और आपके कर्म में मसीहत नहीं है तो आप बेकार हैं, आप मसीह नहीं है। चर्च आना फिजूल है आपका। क्यों निराश हो रहे हैं आप? क्योंकि आप वायु को ताक रहे हैं। कोई वायु को देख सकता है? हालेलुया। लेकिन निराशा, जिसके अंदर निराशा है ना, वो देखता है, वायु को भी देखता है। क्यों देखता है? क्योंकि वो वायु से आशा पाने की कोशिश करता है।
हेलो, आप उन चीजों से आशा पाने की कोशिश करते हैं जिनसे आपको नहीं मिल सकती, जो आपको धोखा दे देंगे, जो आपको बीच रास्ते में छोड़ के चले जाएंगे। आप उनसे आशा पाने की कोशिश करते हैं। जो यीशु आपके लिए मरा और मर के जिंदा हो गया, आप उसकी आशा को नहीं थामते हैं, आप उसकी आशा को नहीं थामते। इसलिए वो क्या कहता है, जो वायु को ताकते हैं, जो वायु को देखते हैं, वो डूब जाते हैं। याद है पतरस ने भी वायु को देखा था। जब यीशु मसीह बादलों पर अपने पानी पे चलते हुए आ रहे थे, पतरस और उसके चेले नाव में थे। हालेलुया। पतरस ने कहा, हे यीशु, तू चल रहा है, अगर तू ये तो मैं आऊं। यीशु ने कहा आजा। और वो दो कदम चला और Bible कहती है वो हवा को देखने लगा। जो हवा को देखते हैं वो डूब जाते हैं। और अगर यीशु आपके पास नहीं है तो आप पूरी तरीके से डूब जाते हैं। पतरस के पास यीशु था, उसने थाम लिया, उसको बचा लिया। हमें Bible को, वचन को अपना आधार क्यों बनाना है? Bible क्यों कहती है कि धन्य है वो मनुष्य जिसने परमेश्वर को अपना आधार बना लिया है? क्योंकि आप जब उसको आधार बनाकर उस पर चलते हैं तो आप कभी भी नहीं डगमगाएंगे, कभी भी नहीं डगमगाएंगे आप, कभी भी निराशा नहीं आएगी। अगर आपका आधार परमेश्वर है, आपके जीवन में कभी निराशा नहीं आएगी। आपको किसी के सामने झुकने की जरूरत नहीं है। Praise the Lord. लेकिन मसीह होने के बाद भी अगर आपका आधार संसार है तो आप निराशा आएगी, तो बेचैनी आएगी, असुरक्षा आएगी, तनाव आएगा, टेंशन आएगी। इसका नेक्स्ट पांचवा,
जैसे तू वायु के चलने का मार्ग नहीं जानता और किस रीति से गर्भवती के पेट में हड्डियां बढ़ती है, वैसे ही तू परमेश्वर का काम नहीं जानता जो सब कुछ करता है।
हालेलुया।
हालेलुया।
वैसे तो परमेश्वर के काम को नहीं जानता है, आपको विश्वास करना है। जिस तरह तो वायु के नहीं जानता वायु कहां से आ रही, जानते हैं आप? दिख रही है आपको वायु? एक स्त्री के गर्भ में हड्डियां कैसे बन रही है, दिख रही है आपको? उसी तरीके से आप परमेश्वर के काम को नहीं जानते।
इसीलिए इब्राहिम को विश्वास का पिता कहा गया है। उत्पत्ति पंद्रह का पांच, जब इब्राहिम को परमेश्वर तंबू से बाहर लेकर आया, उसने सितारे दिखाए। Hallelujah, praise the Lord. परमेश्वर के काम को आप तब समझेंगे जब आप परमेश्वर को जानने की कोशिश करेंगे, जब आप उससे प्यार करेंगे। बोलो बेटा, पांचवा, उत्पत्ति पंद्रह का पांच।
और उसने उसको बाहर ले जाके कहा, आकाश की ओर दृष्टि करके तारागण को गिन, क्या तू उनको गिन सकता है?
हाँ हाँ, आकाश को देख, उसके तारागण को गिन, क्या तू उसको गिन सकता है? हाँ जी,
फिर उसने उससे कहा, तेरा वंश ऐसा ही होगा।
हाँ, तेरा वंश ऐसा ही होगा, यानी कि तेरे वंश में इतने ही बच्चे होंगे। और Bible कहती है उस समय तक उसको एक भी संतान नहीं थी, एक भी संतान नहीं थी। पचहत्तर का हो गया था वो, पचहत्तर साल का, एक भी संतान नहीं थी। और परमेश्वर ने कहा ये देख तारे, जितने तो गिन सकता है उतना तेरा वंश होगा। और Bible कहती है कि इब्राहिम ने उस पर विश्वास किया। हालेलुया।
हालेलुया।
क्या किया? विश्वास किया। रोमियो चार का सत्रह, परमेश्वर दिखता नहीं है लेकिन वो काम कर रहा है आपके जीवन में। Praise the Lord, hallelujah.
Praise the
जब परमेश्वर हमारे जीवन में काम करता है तो हमारे पड़ोसी देखते हैं, हमारे बहन देखते हैं, हमारे भाई देखते हैं, कह रहे यार छह महीने पहले ये क्या था, अभी क्या हो गया है, इसका बोलने का तरीका बदल गया है, ये जिंदगी जीने का तरीका बदल गया है। Praise the Lord.
Praise the Lord.
क्या हो गया है? क्या परमेश्वर को आपने देखा आपके अंदर काम करते हुए? लेकिन परमेश्वर आपके अंदर काम कर रहा है,
Praise the Lord.
तभी हम बदल रहे हैं, तभी हमारे जीवन में आशीष हो रहा है।
Yes. Yes.
चार का सत्रह देखिए क्या कहता है, पढ़िए।
जैसा लिखा है, मैंने तुझे बहुत सी जातियों का पिता ठहराया है।
हाँ,
उस परमेश्वर के सामने जिस पर उसने विश्वास किया और जो मरे हुओं को जिलाता है और जो बातें है ही नहीं उनका नाम ऐसा लेता है कि मानो वे है।
Praise the Lord. जो बातें हैं ही नहीं, सामने नहीं दिख रही हैं, उनका नाम ऐसे लगता है जैसे वो हैं। ये हमको समझना पड़ेगा। परमेश्वर ने अगर बोला है कि तेरे जीवन में अनिल अनिल कोचर अद्भुत आशीषों की बारिश होगी तो होगी।
उसने कहा है। Praise the Lord. Ibrahim को बोला देख तारागण देख, आकाश में अगर गिन सकता है तो गिन, इतने तेरी संतानें होंगी। और उस समय तक उसका एक बच्चा नहीं था, और इब्राहिम ने इस पर विश्वास किया और ये विश्वास उसके लिए उसके लिए आपका धार्मिकता गिना गया। Praise the Lord. Ibrahim जिस भूमि में रह रहा था वो परमेश्वर ने उसको दे दी थी, लेकिन जब सारा मरी हेब्रोन में, तो इब्राहिम ने वहीं पर उसके लिए मकपेला गुफा को लिया, खरीदा। हेलो, परमेश्वर बोल चुका है कि ये धरती तेरी है, देश तेरा है। उसके बाद भी इब्राहिम ने हेब्रोन में अपनी पत्नी के लिए, अपने वंश के लिए मकपेला गुफा को खरीदा, ताकि इसी गुफा में हम लोग दफन होंगे और पुनरुत्थान करके ऊपर जाएंगे। हालेलुया। ये विश्वास था, पुनरुत्थान की शक्ति पर उसे विश्वास था, पुनरुत्थान पर उसे विश्वास था। उसे पता था कि मैं जाऊंगा, उसे पता था जो पिता है, जो परमेश्वर है, जो मुझसे प्यार करता है, वो मर के वो मुर्दों को जिंदा कर सकता है। इसीलिए जैसे ही उसने कहा, परमेश्वर ने कहा कि अपने इकलौते पुत्र का बलिदान दे, उसने ना नहीं की। Praise the Lord. क्योंकि वो जानता है। इसलिए उसी पहाड़ पर, कौन के कौन से पहाड़ पर ले गया था, किसी को याद है? कोई याद नहीं होगा। मोरिया पर्वत, मोरिया पर्वत पर परमेश्वर ने इब्राहिम को जाने की इजाजत दी। Praise the Lord. खैर ये सब्जेक्ट दूसरा है, लेकिन कहने का मतलब है अगर आप खड़े हैं तो आप आशीष पाएंगे। वो परमेश्वर जो कहता है वो करता है। हालेलुया।
हालेलुया।
इब्राहिम के संतान हुई और Bible कहती है निर्गमन की किताब में हम देखते हैं कि चार सौ साल के बाद तकरीबन पंद्रह से अठारह लाख लोग जो कि इब्राहिम के वंश के थे मिस्र से निकाले गए। अभी परमेश्वर कहता है कि यीशु आएगा और बादलों पे सवार होकर आएगा और हमको लेके जाएगा। ये सच है। और मैं आपको बता दूं मेरी बहन, आप इस वचन को यूं ही मत लीजिए। यीशु बहुत जल्द आने वाला है, बहुत जल्द आने वाला है। इसलिए अपने आप को अलर्ट करिए, अपने खरेपन को मत जाने दीजिए। मेरा खरापन ना जाए मुझसे।
Praise the Lord. क्योंकि जब तक मेरे अंदर खरापन है मैं उस तंबू में रहूंगा। अगर मेरे अंदर खरापन नहीं है मैं तंबू से निकल जाऊंगा, निकल जाऊंगा, अपने आप निकाल दे जाऊंगा। आप याद करिएगा, बता रहा हूं मैं मेरी बात को। जहां आप संसार में लौटने लगेंगे आपको चर्च बुरा लगने लगेगा। सुन रहे हैं आप लोग? अगर आप संसार में लौटने लगेंगे, अगर आप परमेश्वर से ज्यादा संसार को अहमियत देंगे, कलीसिया से ज्यादा संसार को अहमियत देंगे, आहिस्ता आहिस्ता आपको कलीसिया बुरा लगने लगेगा। आहिस्ता आहिस्ता शैतान आपको दूर कर देगा। ये उसकी चाल है। क्योंकि आप मेरे बहनें हैं, मेरे भाई हैं, मेरे बच्चे हैं, इस सच आपको बता रहा हूं। कभी ऐसा हो अलर्ट हो जाओ, घुटने टेको, प्रभु के मंदिर को, प्रभु के घर को नहीं छोड़ो। कुछ भी हो जाए, कितनी भी कीमत, कितनी भी दौलत आप क्यों ना कमा ले मेरे भाई, लेकिन प्रभु के वचन से बढ़कर कोई दौलत नहीं है। Hallelujah, praise the Lord. इसलिए यहोवा तेरे पवित्र स्थान में कौन रहेगा? दोबारा पढ़िए पंद्रहवां का। हालेलुया। यहोवा तेरे तंबू में कौन टिकेगा, कौन तेरे पवित्र स्थान पर बसने पाएगा? वही जो खरा चाल चलेगा, वही जो खरे जीवन को बिताएगा, वही जो परमेश्वर को अपना आधार मानेगा और वही जो वचनों पे चलेगा। Hallelujah, praise the Lord. आज का वचन हमने ग्रहण किया।
यस।
बोलिए यीशु मसीह की।
जय।
Praise the Lord.